आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही टेस्टी barfi ki recipe शेयर करने जा रही हूँ। ये रेसिपी पहली बार मैंने बना के खाए थे तो मेरे को बहुत पसंद आया, इसीलिए आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले हम मूंगफलियों को भूनेंगे। मूंगफली भूनने के लिए हमने मीडियम फ्लेम में कढ़ाई गरम कर लिया है और इसको लगातार चलाते हुए भुनेंगे और जैसे ही इसका सिलका थोड़ा सा निकलने लग जाएगा हम इसको उतार लेंगे और उतार के कपड़े के ऊपर रख लेंगे। इस इस तरह से कपड़े से थोड़ा सा रगड़ रगड़ देने से इसका सिलका उतर जाएगा और ये साफ़ हो जाएगा। ये देखिए मैं सिलका उतार रही हूँ। ये सिलका उतार के हमने ये मूंगफली ले लिया है। ये देखिए, उसी कढ़ाई में हम तिल भून लेंगे। हमने तिल को भूनने के लिए रख दिया है और लगातार चलाते हुए तिल को भुनेंगे। तिल भूनने के लिए तीन से चार मिनट लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। थोड़ा सा आ, अच्छा सा महक आ जाएगा और ये थोड़ा सा फूलने लग जाए लग जाएगा तो हम इसको उतार लेंगे इस तरह से और इसको ठंडा होने देंगे। अभी हम कढ़ाई में थोड़ा सा घी डालेंगे। घी में दो टेबल स्पून डाल रही हूँ और इसमें हम ऐड कर देंगे ए, आटा। आटा को भून लेंगे। जैसे घी मेल्ट हो जाए तो आटा हमने एक कप लिया है, जिस कप से मैंने मेजरमेंट किया था उसी कप से एक कप आटा लिया है और आटे को भी इस तरह से भून लेंगे और इसका कलर चेंज होने तक, अच्छे से महक आने तक। और ये आटा भी हमारा भून के हो गया है और हम इसको अभी प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम नारियल भून लेंगे। नारियल को मैंने दरदरा कद्दूकस कर लिया था। ये सूखा नारियल मेरे पास था और इसको भी मैं बिल्कुल लो फ्लेम में थोड़ा सा दो से तीन मिनट भून लेंगे। अभी हम मिक्सी का जार लेंगे और इसमें डाल देंगे भुना हुआ मूंगफली और इसको इस तरह से पीस लेंगे। ये देखिए, और तिल भी पीस लेंगे। तिल आधा मैंने एक टेबल स्पून रख लिया है और इसके साथ मैंने जो भुना हुआ नारियल है उसको भी इस तरह से पीस लेंगे, थोड़ा सा दरदरा। और हमने सारे इंग्रेडिएंट को पीस लिया है और ये प्लेट में निकाल लिया है।
हमने लिया है ये 250 ग्राम गुड़ और ये कढ़ाई में हम डाल देंगे। और इसके बाद हम जिस कप से हमने नापा है उसी कप से एक कप पानी डाल देंगे और इसको हम पिघलने रख देंगे। जैसे जैसे गुड़ पिघल जाएगा, जैसे हम शुगर सिरप बनाते हैं ना, इस तरह से हम गुड़ का सिरप बना लेंगे। और इसमें एक तार की जैसे एक तार बन जाएगा तो हल्का सा एक तार बन जाएगा तो हम इसको उतार लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा सुपसुपाहट हो गया है। अभी पाँच मिनट में इसको एक तार बन जाएगा तो हम इसको उतार लेंगे। हमने गुड़ के सिरप को नीचे रख लिया है और अभी हम इसमें मिक्स कर देंगे जो हमने पीस के रखा था मूंगफली, तिल और नारियल, इसको मिक्स कर देंगे। साथ में आटा भी आटा भी हमने घी में भून के रखा था और आटा हमने बाइंडिंग के लिए डाला है। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर ऐड करने के बाद हम जो बचा के रखा था तिल साबुत, इसको भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जैसे जैसे ठंडा होते जाएगा और ये गाढ़ा होते जाएगा और हम ग्रीस किया हुआ एक प्लेट में घी से ग्रीस करके रखा है एक प्लेट और उसमें हम इसको डाल देंगे इस तरह से। ये burfi खाने के लिए बहुत ही टेस्टी है। आप फ्रेंड्स एक बार बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। जब मैंने पहली बार बनाया था इसको तो मेरे को बहुत पसंद आया, मेरे घर में सबको पसंद आया। और हम इसको एक बराबर कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा नारियल नारियल से मैं गार्निश कर रही हूँ। और आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हो। और इसके बाद हम इसको ठंडा होने रख देंगे। एक घंटे के बाद हम इसको निकाल के इस तरह से काट मार लेंगे। जैसे आप चाकू से इसको काटोगे, चाकू अगर क्लीन आए तो इसका मतलब है burfi बहुत अच्छे से जमा है। और आप अपने मनपसंद के अनुसार burfi का साइज़ रख सकते हो। और इसको इस तरह से हम काट लेंगे।
हमने burfi को निकाल लिया है। ये देखिए कितना बढ़िया अच्छा burfi बन के तैयार है और ये खाने के लिए भी बहुत ही टेस्टी है। आप एक बार बना के देखेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। मैं जब पहली बार बनाया था और मेरे को बहुत पसंद आया और इसीलिए मैं आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। मैं एक और अच्छी सी वीडियो के साथ आप लोगों के पास आऊँगी। तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।